हेलो फ्रेंट्स मी विश्राखा ग्लोबल ओलाण मारेधी मद अपला सर्वान सा स्वागता है अच्छा सेशन मद अपला बामो मंचे इस बाबा से बंबेड कर मराट वड़ा उनिविशिटी चाप पीएजडी एंटों स्टेस साथी रीसर्च में इतल होजी सा प्रिपरेशन क अपला पहिला लेक्चर है सो लेट्स स्टार्ट करना पर एक इंपोर्टन सुचना कि मास अंध्या है त्या स्टूर्स स्टूर्स या वर्शेचे एक्जाम टार्गेट करता है त्या उनिविश्टी चाइग्जाम साथी एक फुल कोर्स हमें आलो हुच जो तुमाला मास या पुर्ण कोशी पीसा है साच शे रवान रुपे अन इकट देले ले वाट्स अम्मरला मैसेज करन तो मेल लेकिटा स्कॉर्स ला जायन हुचकता एपला प्रेशनला सुरुवात करू शकता तो विदाउट वेस्टिं इने ताइम ले स्टूर्ट वेस्ट आलो हो तु मिलवन्यास अनुमती देते आणि अधिक सवरची सौशदन सुरू करना साथी दिशा प्रदान करते अशा प्रकार्ची सौशदनास असे मंटले जाते कि मां काय मंटले जाते तही ये तेसे क्वेश्चिन आपलाला खुप मोठा दिस्तो है अपने अउगड दिस्तो है मां अश्रवेश काई करना च आपले ला क्वेश्चिन च दोन फोड करना करते प्रकार कुटला है मंचे हाँ संशदना च प्रकार वरती प्रशणा है आपले अप्चन साथ fundamental research मोलीबुच संशदन applied research उप्वजी संशदन exploratory research, invention संशधन and conclusive research में चे निर्णायक संशधन तो या मद यह चे correct answer है first fundamental research में चे मुलभूद संशधन तो मुलभूद संशधन का हला करन अपले ला एक चांगली concept देती है और एक संवरेचित संशधन सुरू करने चे दिशा देती है मज़े हाँ एक basic संशधन अपले ला इते देना रहे हाँ जो research आ है प्रश्णा मतला जो research आ है तो अपले ला basic concept clear करना रहे basic research मुलभू ने ना रहे तो fundamental research में चे काई भगुया fundamental research also known as basic research and pure research does not usually generate findings that have immediate application since practical level fundamental research is driven by curiosity and the desire to expand knowledge in a specific research area this type of research makes a specific contribution to the academic body of knowledge in the research area the fundamental research में चे काई basic research जो curiosity किमवा आपले इंट्रेस नी डिजार नी एक्स्पांड उत्ते knowledge मज़े curiosity असेल तेवा आपले ला इखादा नवी शोड़ लागतु तेल पाने वर का तरंगल तेचा नंतर न्यूटन सा जो लोग है कि आपल खालीच का पड़ल हाँ basic research आए fundamental research चाला मत आणि pure research बाकी चा तेया मदे नवी नवी गोश्टीन चा शोद लागला ते वेगविगा प्रकारा मदे येताद पन मुलभूत संशदन basic संशदन जे काई आए ते आसा curiosity मदुनेत क्यों आपले knowledge इक्स्पांड करने चाट desire मदुनेत येसा इमीजी आट application होत नाए पन तो एक शोद असतो जाला मुलून तेला आपने basic research मनुशकतो तहे काई करता आपले आला knowledge मदे भर देता हेक fundamental research सा वैशिष्ट आयासा आपन मनुशकतो तापली fundamental research ची concept clear जालियासे next question the sampling techniques under which population is divided into mutually exclusive groups and the researches drawn sample is called नमुना तंत्र जाचा अंतर्गत लोग संख्या परस पर विशेश गटा मदे विभागली के लिया है आणी संशदक नमुना काड़तो आए तहे वा अपले ले sampling method की माँ sample निवडाय चासता तहे वा अपने का population मदून ते निवडातास तो मताचा वहरून वेगविग्रे प्रकार पढ़ लेला है जे statified sampling, cluster sampling, snowboard sampling and quota sampling हे जे का प्रकार है ते सगले अपने sampling techniques साहे कि वा sampling technique चाप्रकार है तर अपने ले प्रशना मदे देलीला है कि which population is divided into mutually exclusive group नमुना तंतर जेचांतर को लोग संख्या परस पर विशेश के टामदे भी भाग लेगे देले है तर तो नमुना प्रकार कोन ता अपने आप्सें साइट stratified sampling, cluster sampling, snowboard sampling and quota sampling that's a correct answer है cluster sampling cluster sampling मिंजे का है ते आपन बोग लिया what is cluster sampling cluster sampling is a probability sampling techniques where the researchers divide the population into multiple groups that is cluster for research तर अपलेला माईते है probability and non-probability प्रकार है जे अपलेला sampling निवडना साथी मदद करता है कि वा sampling साथी है दोन प्रकार है आणी probability sampling मतला एक प्रकार है जला आपन cluster sampling मनतो तर तचा मदे आपन काय करतो आपने samples निवडना साथी techniques मदे population multiple groups मदे divide करतो वेगविगरे groups ताहर करतो जला आपन clusters असमानतो researchers then select random groups with a sample simple random or the systematic random sampling techniques for the data collection and data analysis तर डेटा visualization करना साथी कि वा samzoon घेना साथी तर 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 तली technique उस करना साथी जब आपन वेगविगरे group select करतो कि आपना हूंतो अपलेला हावे ते अभ्यास करने साथी कि माँ डेटाइट्स कलेक्शन से अनलेसिस करने साथी ते तुन मग अपन निवड़तो। एक सिर्ड संपलें मचे काएतल इसे मल्टिपल गूप सब्सक्ता अनैस अन्यांतर मता हाओ र Araम। गूप सुटलेपप सम्पल मढच सुट हिज्ज क्कृष। to conduct a study to judge the performance of sophomore in business education across the U.S. It is impossible to conduct a research study that involves the students in every university. Instead, by using cluster sampling, the researchers can club the universities from each city into the one cluster. तर इते एक्जाम्पल काई दिलेला अपलेला कि U.S. सचे एजुकेशन आहे, तेचा वर्ती जर अपलेला कि मा तेटले उदिटी मदे ये चुटूड़ेंस अब्भैस करता है, तेनचा वर्ती अब्भैस करता है. महें अपलेला शक्या है का तेटले सग्राज उदिटी स्टूड़ेंस सा डेटागोड़व करना नाही. मह आपन तितने cluster sampling करनाई, वेग भी काई उनिसिटी मदले थोड़ी थोड़ी स्टूडेंस सा अभ्यास करनार और तेला मग अपन एक कत्र क्लाप करूं जो काई अपना निश्कष आसे रिजल्ट आसे प्रत्यक उनिसिटी मदून तो एक क्लस्टर निवडून तेचा तुन सांपल मनून निवडून जो काई निश्कष निगला रहे तो अपला रिसर्च कंक्लूजन आसना रहे कि वा रिसर्च चा रिस्डल्ट आसना रहे आशा प्रकर है क्लस्टर सांप्लिंग अपन यूज्ज करतास तो नेक्स्ट थर्ड क्वेस्टन अलोजिक विच इंक्लिवस जोनिंग कल्मिनेशन इन्फरेंस फ्रॉम गिवन लिस्ट अफ सर्टन फाक्स इज एक खादा तरकर जामदे रेखाटने तिल कलस्ट विशिष्ट तत्थे दिलेला सुचिं बदून अनुमान समाविष्ट केले के अई तते कशा प्रकार से टिस्टन असनारे कि माट टे कशा प्रकारस असना रहें जाईतिम अप्शन स्यईच अच्ट रखाक चरह अश़्न और या करेक्ट अंशर मग प्रल्च उन एक नलग्व और उस्ट औरसता महें तो चरह टाला विजनग थे इते एक conclusion अपने पक्क में था जवा deductive reasoning था तेवा deductive reasoning deductive reasoning start with a certain of general rules and proceed from there to a guaranteed specific conclusion deductive reasoning moves from the general rule to the specific application तई अपने एक लाइन में याले में तैचातास अपला answer है कि जनरल रूल पस तेख specific application परें था deductive reasoning में था अपले लाइन सांगितले तेख specific facts अहे बरपूर ते आतुन एक conclusion कि वहा है ते अपने लाइ ड्रोन करेचा है काडा है मैं जे specific application साथी काडा है मती कश्या प्रकर से logic असना रहे ते deductive reasoning असना रहे मन अपले correct answer ते काडा है अलो तो deductive reasoning in deductive reasoning if the original assertion are true then conclusion must also be true तो जे facts दिले लाइत तो जे conclusion सुधा true असना रहे facts अने में खरे असतात अपला लामाईत दिया है मनुन इथे conclusion देखिल कसे अना रहे true अना रहे मनुन अपले तो जे correct answer जे आलो तो तो जे deductive reasoning आलो तो मात आपन inductive reasoning पन बगुंगी विया सोबत अस deductive reasoning मने conclusion guaranteed हासता inductive reasoning मने conclusion merely likely हासता inductive reasoning begins with observation that is specific to limited scope specific मनुन एका limited scope मने inductive reasoning यहता and proceed to generalized conclusion that is likely but not certain in light of accumulated evidence you should say that inductive reasoning moves from specific to general तो यह जो मने देका है वरति आपन बगितला कि जेनरल पास उन specific application मने लेता deductive reasoning आणि inductive reasoning मने specific to general यहता हाँ दोन इतला फरक जरी अपलाला समझला तरह आपन कुटला deductive reasoning आए और कुटला inductive reasoning आए है सहाज correct answer देवुशक्तो तैचनान तरह आया objective reasoning taking your test best shot conclusion guaranteed conclusion यह मेर likely and taking your best shot यह दोनी पे कि अपला लेक best shot गेचा है तया है है reasoning आपन आपर तो अबग्ट्यू reasoning typically begins with an incomplete set of abbreviation process to the likeliest possible explanation for the cell जेका है मिज़ जवार पास तो यह कुटला set a cell explanation करने साथ है तया है आपन है आपर तो अबग्ट्यू reasoning is the kind of daily decision making that does its best with the information at hand which often is incomplete जेका ही incomplete हैस ताथ गोष्टी कि माचे अचा में तक deductive है कि inductive reasoning है आपना समसत नहीं कि माचे अचा काई गोष्टी आए तैचा अवरों ते clear होत नहीं तयावा ते objective reasoning असता है तेकिंग यो बेस्ट शॉट जरा आपन मनुशोकतो ता असा प्रकाचा है तीन स कंसेप्ट आपन clear के लिए लहता next question मदे कि माचे कि माचे क्यों मदे कुटे जरी आपन डिडेक्टी इंडेक्टी डिजनिंग वापर ला तरी आपन तेचा explanation असास प्रकारी देवशुकतो next fourth question research studies which determine the frequency with which something occurs or its casual association with something else is called तेला काय मनतर research अब्यात समाते जे कही घड़ते तैसी वारन वारी ता कि माँ इतर कशिशी तैसी सहव कार्य करतो तेला काय मनतर अक्टे वारी जिया है अपली वारन वारी जिया है ती कशा सो बत्तरी calculate होते कि माँ असिस्ट्रेट होते तर तेला अपन काय मनुशप्तो कि माँ त्याचा अभ्यास करने याला काय मनुशप्तो अपले options आहेत formulative research, descriptive research, diagnostic research, experimental research तर अपन यहसे correct answer show दाईचा है पड़ आपन शुरुवातिला जानुआ कि frequency काड़तो कि माँ catcher association करतो काही तरी सह करे असल ते काड़तो तो ते काय करतो मैंज़े types आहेत रिसर्चे तह चामादे name का खुटला type असना रहे of course frequency काड़तो मैंज़े ते काही तरी आपन निदान करना साथी कि काही तरी शोद गीड़ा साथी ते करतास्तो काल्कुलेशन करतास्तो मैं तो formulative research असल का नहीं नवीन काही तरी form होते करे चामादे नहीं descriptive research मेंज़े फक्त आपन अबजर्व के लिए ले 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 तरी डिस्क्रिप्शन ती ते यह ना रहे का नहीं diagnostic research बरबर frequency जीते आए ती ते आपन calculations करूँजे का correct answer असना रहे ते आपन काड़ना रहे ती आपन experiment करना रहे जी ओल्रेडी जीते प्रेजंट आए ते आपन रिसर्च करना रहोत ते आपन निधान करना रहोत मंज़े डाइग्नोस्टिक्स करना रहोत तुमन अपन अपले चे correct answer का असना रहे 3. Diagnostics research निधान सोशदन ती ते आपन काई अपन काई अपन correct answer तर 3 तर it refers to knowing Diagnostics मंज़े नेमी काय It refers to knowing About the health of client ते आपने क्लाइट से ते आपने क्लाइट से ते आपने क्लाइट से ते आपने क्लाइट से ते आपने Typically, Diagnostics research focuses on estimating the sensitivity and specificity of individual Diagnostics test प्रत्य गोष्ट जाये एक आदा research आपन स्पेसिफिक गेत लेला है ते चा से ते आपन मनुन research मनुशोब Diagnostics test जासता Specific, मज़े इस statistics मधे आपन अकडे वापरतो तो यह से आपन वापर रिसर्ट को Specific research साथी Their predictive value and other parameters of interest, मज़े ते चा मधे काई-काई वेगवी यह parameters साहे तैला सुथा लक्षा त्थीऊँ वालागत या Diagnostics research मधे Such as likelihood ratios ROC curves, test reality या जगोश्टिया है Diagnostics research मधे Question वधे वाग इतलो ते की Frequency वधे जए काई questions साहे त्यापन यह जब देगे तो मज़े आपना correct answer दिते 3 आलो ता Diagnostics research Next question हाई The different conditions that prevail in a research study Under which experimental and control groups are put are called जा संशुदन वा अब्बय सचा अंतरगत प्रवयग आत्म काणी नियंत्रित गट ठेवले है आशा विविद्ध परिस्थितिनना काय मनताद त्रेक गोष्ट इथिकले विवेची के experimental research मधे अपले आला control groups परती अभ्यास करावला लागतो variables जास्ता ते control सस्तात कदी-कदी नस्तात पन control groups परती आपन experimental research करू शकतो त्या नियंत्रित ठेवनाचा गटांचा परिस्थितिला आपन काय मनताओ option side treatment investigation, blueprint analysis अपन जीते प्रयोक करतो है त्यते आपन analysis, direct visualization blueprint रूपरेशा नियंत्रित गट अस्ता त्या परिस्थितिला blueprint मेंचे आपन से काई बनोना रहो तैसे एक अर्या खड़ा आसा investigation नियंत्रित गट त्यार के लाए अंतरचीची प्रोसेस है त्या है investigation पन जी गट अपन निवड़तो त्या परिस्थितिला आपन treatment मनतो first treatment in experiments a treatment is something the researchers administrate to experiment units मज़े काई units साहे त्या चाहँ आड्मिस्ट्रेट करना मज़े त्या चाहँ लक्ष देना त्या चाहँ नियंत्रन करना त्या काम है या प्रोसेस लापन treatment experimental research मदे है experimental research मदे control group चा परिस्थितिति ना कि माज जो काई administration कराई साहे treatment next question 6 question the term is used in experimental research to reflect the restrain in the experimental condition हाश अब्द प्रयोगात्मक संशदनात प्रयोगात्मक परिस्थिति सैयम दर्शोन साथी वापरला जात्तो तर सैयम मेंटला नंतर आपलला correct answer click वाईला पाईजे experimental research मदे experimental conditions use करना है कि वा control करना है सैयम दर्शोन साथी कुटला गोश्टी वापतत आपले options साथ value, alternative, novelty control सैयम दर्शोन साथी correct answer for control control प्रयोगात्मक परिस्थित सैयम दर्शोन साथी नॉर्मली देखिल आपन सैयम साथी control हाशब्द वापतत अने प्रयोगत्मक सम्षद ने देखिल हाँ सब्द control हाशब्द आपन वापतत when conducting an experiment a control is an element that remains unchanged and unaffected by the other variables control जो है तो कुटले variable नी बदला जात नही experimental research मदे it is used as benchmark or a point of comparison against which other test results are measured तो जा अप्रला टेस्ट measure करें चासतात research experimental research मदे तथी है benchmark controls जासतात benchmark करतात किमा तो आप्रला चंगला research देने साथी मदद करता साथ controls in experiment next question is the ones that have a strong contingent effect on the relationship between and independent and dependent variables स्वतंत्र आणी moderating variables अपलला लक्षा थे वैसा है कि दोगान वरती जवा तीवर फेक्ट पड़तो स्वतंत्र चलानी अवलम बिच्छा वरती तेवा तो moderating variable अस्तो आता हा नेम का काहे तो सम्जून गिवया करें स्वतंत्र रेंडियंग तर तर वर्याबल स्वतंत्र चलानी थे प्रशा स्वतंत्र अपल्च बढ़ती तर चलानी आपन बिच्छा चलानी रहती मुदाद पुन अपन गोश्टल आपन अजपर वैरियेबल मेण एक वैरियेबल एघ डून वैरियेबल है रही डिपेंडेंडेंट वैरियेबल है करती है यहां उपन सच करता असोर्य है ॥ा पन एक रिसेच मधермद इंप्लाई करता है असे ते moderating variables अस्तात next question है a statement about the magnitude trend और behavior of the population under study is called अब भ्यासा नुसार लोग संखेची परिणाम प्रवुरुति की वा वरतन या बदल से विधान याला काय मंटल जात तर हाजो प्रशना है तो hypothesis वरत्या है hypothesis से वे प्रकारा है तर hypothesis मंझे काय नेम का समझुन गिविया तर hypothesis मंझे अपन एक गोश्ट आजम करतो कुटली ही research करता ना एक गोश्ट आजम करतो कि या था परिणाम असा असा आवा अड़े ते आन अंतर अपनलेला conclusion काड़ुन में hypothesis करेक्ट होता किचु किचो होता ते कसो करेक्ट होता ते कसे करेक्ट ना ही या अपनलेला conclusion में पटगुन दे आवा लगता ते यह एक अपनलेला condition दिलेले कि आप बैसान सार लोकसंखे चा परिणाम प्रवरुद्धी कि वह वरतन या बदे तीसा विदान से आए ते hypothesis कशा प्रकर्चा है अपनले उप्sche साय थे नल हाइपोथिस शुन्य गृहीतक अल्टर्नेट्व हैपोथिस स्वाईकल पी गृहीतक डिस्क्रिप्टिव हैपोथिस वार्यषम नास्मा गृहीतक रिलेशनल हैपोथिसस मनजे सम्ऻनित गृहीतक जा चा करेक्ट असा है डिस्क्रिप्टिव हाइपोथसिश वर्णन अतम गुफी तक का तो यह मदे लोग संखेविश्री अपला न करेंचा है प्रिणाम सांगे चेल प्रवडूत प्रावईध्टी सांगे चास हम जे नेम क काई कराइचा अपला तो वर्णन कराइचा है डि descriptive hypothesis हसना रहे ति आप लेला descriptive hypothesis ता प्रकार सांगता एना रहे तर options मद आपन ज़े hypothesis से प्रकार बगितले ती समझोंगी या the null hypothesis is a typical statistical theory which suggests that no statistical relation and significance exists in a set of given single observed variables ज़े variables असना तर तैचा वर्त आपना observation करऊं hypothesis महांड़तास तर जहां hypothesis मदे कुटलास प्रकार सा statistical relationship नहीं है कि वा significance नहीं है तर तेवा तेट null hypothesis असना between two sets of observed data and measured phenomenon ज़ा आपन किती वरेस करतो ज़े शिंगल वरेस करतो कि वा दोन सेर्स मदे करतो तर त्या मदे अपला जो का रिजल्ट में तो ज़र तेर्चा मदे कुटला ही संबंधना सेल तर ते नल हाइपोथेसिस मजे शुन्य गुरुही तक असता नेक्स्त हां इं इस्तास्टिकल थेस्टिकल हाइपोथेसिस से Baba sticky है रहे सिजल्ट में अपया तेस्टिकल थेस्टिकल थेस्टिकल हाइपोथेसिकल थेस्टिक तर दूसरा हे प्रकार Altyaphypothesis is a position that say something is happening कि आपने नावियन थेरी तफ अपन के लिए जाते कि मा लागू के लिए जाते जुन्या चाह आए वजी तयावा तल आपन अल्टरेनेटी है पतेसिस अमनतों बाइक सामच आंपेशिंच केंट स्यूज पटेश्य कें जो उभेट अपर नमादिनीज नहीं में बना आपकेश्च में अरप्रिवन प्राइस्टेप करें छो छो जो लोग आपके रिप्रेचर शुग एक रिप्रेचर रिव्युश नहीं मुझे नौटेश के हम अचाये बजी तो आपन अल्टरंव थिव हाइपोथेसिस में फॉष। तो इस है is a statement about existence size from the distribution of variables the size, form is the one we have to know descriptive hypothesis in the research आथ आपले लाका संगेतलों कि लोग संगेती साभ परिनाम हे सगड़ अपले लहाई है descriptive मैंने descriptive मैं यह आपले लाका संगेतलों descriptive hypothesis मैं काई कही हो उशकता size form उशकता क्यों distribution उशकता variable बढ़ने हें description hypothesis हाई, researches often use a research question rather than descriptive hypothesis, research question विचहाता था पन descriptive hypothesis हाबसी, descriptive hypothesis are useful for testing statistical significance, हें काशा साथी use कता, ता statistical significance यूज्गना उस ता था, बढ़ने ता, null hypothesis हाशता, नेक्स्ट आहे, a relational hypothesis is a one that suggests variables are related in some way मझे ज़े ज़े दोनी variables में काई तरी समन्द आहे, मझे ते relational hypothesis आहे a casual hypothesis is a one that suggests that a cause and effect experimental research में ते cause and effect साब बैस करतो तो इथे ज़े अपला casual hypothesis आहे, ते काई सचुस करता cause and effect अपला स्यांगतासता relationship exists between variables मझे ते काई तरी relation variables मदे आसता, null hypothesis मदे दोनी मदे काही समन्द आसतो आने relational hypothesis मदे ओकर मदे काही तरी समन्द आसतो an example of relational hypothesis is that significant relationship exists between smoking and obesity उधारन अर्थ काई दिलेला है कि तेने smoking आने obesity या दोनी मदे काही तरी relation आहे मंजे ते एक relational hypothesis आहे असा अपन मुनुशक तो है example तेने आपलेला दिलेला है next question 9th which principle advocates the simuliness or the sequential use of qualitative and cognitive method of investigation ता पास नीचे गुनात्मक आने परिणात्मक पद्द ये कासे विड़ी कि वाँ अणुक्रमिक वापरा से तत्वा समर्थन करते तरी था वे एक तत्वा है जा मदे qualitative और quantitative दोनी मेथड से वापर आपन करतो research मदे तरी तत्वा काया है ये अपलेला संगाय जा है अपलेला में रिसर्च में दोन प्रकारा है qualitative and quantitative methods तर्ट्या मदे ये दोनी से वापर के लाजातों काही रिसर्च में दोनी वापर लाजाता तर्ट्याचा तत्वा काया है कि वाँ कुटला तत्वा समर्थन करते प्रिंसिपल ट्रांगुलेशन प्रिंसिपल उफ ये अप्रिंसिपल उफ रिसर्च डिजाइन प्रिंसिपल उफ टेस्टिंग शाचनी से तत्वा तर्ट्याचा करेक्ट अंसर आहे first principle of triangulation 3 kodak tattwa this is what is the name of the trikodak tattwa of course we have a question that quality and conducive eh i find one one thing to have is the correct answer is this is why we have a question I don't know what is the athak tattwa but it is the question we have a question triangulation refers to the use of multiple methods and data sourced कॉलिटिटिटिटिटिव रिसर्च तु डेवलप और कॉंप्रेंसिव अंडेस्टैंडिंग फेनमेन तु यह प्रकार्चा तत्वा मदे तुम्ही मुल्टिपल मेथड्स यूज करू शकता है कि वा कुछले कॉलिटिटिटिव रिसर्च असुदे पन्ध अच्छा मदे तुम्ही वेग वेग विग प्रकार्च च मेथट्स यूज करू शकता है मनुझाला थ्रेंगुलेशन प्रिंसिपल असा पन मनुशकता है भर्कार्च असे तिपुम्ही रिसर्च इंपनाा थे म्नुफुम्ही रिसर्च यूज करूभी यूस करूभी प्रकाइशन कोभी वेग वेपलेशन करत शेह थी melhores इसल्या नि hour Amigen, असा असा अभें वेग विभ्लेषन अच्छा मन् यूज करूछ है मिल उशक्तत या प्रकाच तत्वा मदे next question है a survey which is conducted on different sample groups at different time intervals is called वेगविगले वेडवेड़ी गितले ले नमुनांचा गटानवर के ले ले सर्वेक्षनाद असे मंटले जाते मज़े काय सांगितले ले कि sample groups sample groups गितले त वेगविगले different time intervals नुस्ता प्रत्यकाचा वेड़े नुसार वेगविगले पिरेड नुसार है group पढ़ लेला है तत्ती कशाप्रकाच श्टड़ी असे कि मत आज सर्वेक्षनाला कायमेंट ले जाए options ना है cross-sectional study cohort study cohort analysis longitudinal study and time series time study time series study तर याचा correct answer आसना रहा है cross-sectional study cross-sectional study आपन काम हनतो ते भगविया तर यादी आपन एक-एक options सम्जोंगी हुए कि longitudinal study मेंजे कासना रहे कि एकाच काडातील पन टप्पय टप्पयने के लेला आप बैसासतो time series मेंजे वेड़े नुसार के लेला आप बैसासतो cross-sectional study मेंजे काय cross-sectional study मेंजे काय a cross-sectional study is conducted at a given point in a time एक time दिलेला आपन त्या point में त्या time point में अपलेला त्या ते कंड़ेला सर्वे लॉगेटियूनल स्टडी रिक्राइचस तो तो मोल्गिटिटोर्स टाइटिछाल्स टाइटिया है. स्टैटी में जर्टिटोर्स्टिड्या हम मतें आपलेल्स न dress. स्टैटिटोरज सेंपले शी गाराल भ fiqueiक्रामियांud जर्टिटोर्स टाइचस न करना। तरी साम्पलस ते सेम असता तस अ क्रॉस सेक्ष्णल मदे नसता तो अपले प्रश्ण विचार लगा होता कि वेगवगया थिकानी वेगवगया टाइम वर्ती जेवा रिसर्च चा सर्वेक्षिन केगले जाता त्याला काय मनतता है मता अच्छा करेक्ट अंचर आपले ला क्र अच्छा सेशन सकती धन्यवाद